लो जानिमन, आगे आपना ताज में, यानि अपने सपनों का घर ये आपका घर है? अरे जान, मेरा नहीं, अपना घर, बोलो अपना घर मगर आप तो कह रहे थे कि आपके पास बहुत बड़ी कोठी है चलो छोड़ो, कोई बात नहीं आप जैसा पती, तो बड़े किस्मत वाली को मिलता है और मैं तो बहुत किस्मत वाली हूँ, कि आप मुझे पती की रूप में मिले अरे गुलाबो, किस्मत वाला तो मैं हूँ, जो इतनी सुन्दर बीवी मुझे मिली अरे आईये मटरू, मेरे यार कैसा है तू? मैं तो ठीक हूँ, तो तेरी सुना कैसा है तू? एक दम मस्त, बैठके अरे मटरू भाई, ये चिडिया कौन है? अरे पंदू, ये तेरी भावी है भावी, इसने घर से बाग के मुझे से शादी की है, बड़ी दिलेर है ये तो फिर हो जाए मटरू भाई, इसी बाग पर एक एक जाम अरे क्यों नहीं पंदू, दो मईने हो गए पूरे, मैंने शराब के दर्शन नहीं किये, जा फटा फट लेया, अभी लाया लगा भाई भाई, जाए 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 यार पंदू, मज़ा नहीं है यार, तो ऐसे कर, एक एक पटियाडा पैग और बना, अभी ले तो, बिना पानी के बनाना खुल भर दे, ये ले मटरू पटियाडा पैग, जी एस आप शराब भी पीते हो, हाँ, पीता हूँ, डार्लिंग, पीता हूँ, इसमें गलती क्या है, मैं तो कहता हूँ, तू भी एक पैग लगा ले मगर आप तो कह रहे थे जी, कि आप तो शराब को हाथ भी नहीं लगाते हैं, और अब ये अरे ओ, गोरी चिडिया, बनाऊं क्या तेरा भी एक पैग, ये क्या बखवास कर रहे हैं आप, जरह तमीज से बात कीजिए साली कुथिया, इसको तमीज सिखाएगे तू, इसको, मेरे दोस्त को ये सही तो बोल रहा है कि एक पैग तू भी लगा ले, वैसे भी तू ये पैग लगाना सीख ले हमारे दंदे में बड़ा काम हैगा जर्निमन वाँ मटरू, अब की बार ला है तू मस्त छोरी, बहुत मज़ा आएगा इसको बेजने में बहुत पैसे मिलेगे ये क्या बोल रहा है जी, और आप क्या धंदा करते हो अरे गुलाबो, तेरी जैसी मस्त, चिडियों को मैं अपने जाल में फसारता हूँ और आगे मोटे रेट में बेज देता हूँ, बस ये ही दंदा है छोटा सा इसका मतलब आपने मुझे दोखा दिया और वो सब प्यार, एक नाटक था हाँ हाँ, वो सब एक नाटक था, नाटक और हमारी ये शादी ये शादी पता नहीं, ऐसी कितनी शादिया कर चुका हूँ अभी तक मैं हराम खौर, तुने मुझे दोखा दिया, मैं तो खौन पी जाओंगे साली हराम खौर, मेरे घिर बन पे हाथ डालती है तू, मेरे घिर बन पे हाथ डालती है तू, रुक तुझे अभी मैं बताता हूँ कि मैं क्या चीज हूँ यहले, साले क्तारों कि पोट्र बीष्मादा, अदे आर पकड़ी से हाँ, हम मेरा माल निकाल, मुझे दूसरी चीडिया पंसाने की तियारी करनी है यह पकर मटरू, पूरे धाई लाकर पए यह पंदो में चलता हूँ, फिर मिलते हैं नई चीडिया के साथ अरे जाता हूँ को है, इदर बेट रुक तुझे मैं बताता हूँ हरामियों, भोले भाले मासूम लड़कियों की जिन्दगे बरबाद करते हो तुम दो नो बहल, हमें माफ कर दो हलो, पुलिस स्टेशन चुम शुम. चुम. छलो आपको नब बुरगा हो नो जलती मैंडम जी ओन आप नहीं किया था क्या पूरी स्टेशन में हवालदार साहब गिरफतार कर लो इन हरामियों को यह इंसाम नहीं है यह जलाद है जलाद यह मासूम और बोली भाली लड़कियों को सबसे पहले अपने प्यार के जाल में फसाते हैं और फिर उनसे शादी करते हैं और शादी करने के बाद उने बजार में बेच देते हैं इन्होंने ना मेरे साथ भी यहीं दोका की है और इन्होंने मुझे जवदस्ती शराब भी पि देते बेटी गलती आपकी भी है आपने प्राय मर्द पर विश्वास करके घर से भाग कर अपने माता पिता की मर्जी के विरुद इससे साधी कर ली अरे जरा सोचो उन मावापों पर क्या बीटरी होगी मुझे माफ कर दो जी मुझसे बहुत बड़ी गलती होगी बहुत बड मेरे प्यारी बहनों आज का जो हमने वीडियो बनाया है वो आपको संदेश देने के लिए बनाया है कि घर से कभी भी भाग कर शादी ना करे ऐसा करने पर आपके मावाप और खांदान का नाम बदनाम तो होगा ही साथ में आपका जीवन भी खतरे में पढ़ सकता है जैसा क कि इस वीडियो में मेरे साथ हुआ और अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए कोमेंट कीजिए शेर कीजिए और भाईयो मारा चैनलने सस्क्राइब भी कर दिया करो